दोस्तों नमस्कार। भारत सरकार ने कोरोना वायरस से सुरक्षित रहने के लिए वैक्सीनेशन की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी है और इस वैक्सीनेशन की प्रक्रिया में अब शामिल होंगे 18 या 18 वर्ष से अधिक उम्र के जितने भी व्यक्ति हैं। तो इसके लिए हमको करना पड़ेगा ऑनलाइन registration और registration करने के लिए आप self registration dot CoWIN dot G O V dot in इस लिंक पर आप क्लिक कर सकते हैं या गूगल पर आप इसे सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आप सर्च करेंगे इस प्रकार जो है इंटरफेस खुल के आ जाता है। सबसे पहले हमको register or sign in for vaccination, तो यदि हम लिंक के माध्यम से करना चाह रहे हैं तो सबसे पहले अपने को मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। जैसे ही हम मोबाइल नंबर डालते हैं, गेट ओटीपी, ओटीपी पर हम क्लिक करते हैं। हमारे मोबाइल पर जिस नंबर को आपने दर्ज किया है उस नंबर पर एक ओटीपी जो है आ जाता है और उस ओटीपी को आपको दिए गए ये निश्चित स्थान पर डालना है। जैसे मेरे पास अभी आ गया है ओटीपी, इस प्रकार हम डाल देंगे और वेरीफाई एंड प्रोसीड। जैसे ही हम वेरीफाइड एवं एंड प्रोसीड करते हैं, इस मोबाइल नंबर से रजिस्टर्ड मेरे फैमिली के दो मेंबर दिखाई दे रहे हैं। हमको ऐड मेंबर करना है, क्योंकि मेरे माता-पिता का मैंने किया था, अभी 18 वर्ष से अधिक वालों का करना है, तो मैं अपने लिए करूँगा। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं फ़ोटो आईडी प्रूफ, यहाँ पर हमको चयन कर लेना है। यहाँ पर हम आधार कार्ड का चयन कर लेते हैं और आधार कार्ड नंबर यहाँ पर पूछ रहा है, तो मैं अपना आधार कार्ड नंबर डाल दूँगा। आप सब जो है यहाँ पर दिए गए ऑप्शंस में जो ऑप्शन आपके पास उपलब्ध है और जिसको आप ले जा सकें, जैसे यहाँ पर देखिए driving licence, PAN card, passport, pension passbook, NPR smart card, voter ID, ये सब आप जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने जो है आधार कार्ड किया है। आधार कार्ड का यहाँ पर आपको नंबर डालना है जो आधार कार्ड पर लिखा है। आप चेक कर लेंगे कि ये नंबर जो आपने लिखा है वो सही है कि नहीं है। आधार कार्ड में जैसा नाम है वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे और इस प्रकार नाम कर देंगे। फिर हमको करना है जेंडर। जेंडर के बाद हमको जो है यहाँ पर ईयर ऑफ बर्थ, जन्म का वर्ष हमको जो है डालना है, पूरा जन्म तिथि डालने की आवश्यकता नहीं है। और यहाँ पर ऐड जो बटन दिख रहा है उसको हमको क्लिक कर देना है। देखिए जैसे हम ऐड करते हैं यहाँ पर ऐड हो जाता है और लिखा आ रहा है नॉट वैक्सीनेटेड, यहाँ पर पूरा डिटेल आ रहा है और अपॉइंटमेंट नॉट शेड्यूल्ड। अब हम जो है शेड्यूल में जाकर शेड्यूल में जाकर हम जो है अपॉइंटमेंट कर सकते हैं। शेड्यूल नाउ इस पर क्लिक करेंगे और search by pin, book appointment for vaccination. तो यहाँ पर जो है अपॉइंटमेंट फॉर एज 18 टू 44, ये जो अपॉइंटमेंट हो रहा है वो 18 से 44 वर्ष के उम्र के लोगों के लिए उपलब्ध है अभी। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले अपना सर्च बाय पिन, तो हम पिन कोड अपना डाल देते हैं और यहाँ पर सर्च करते हैं। जैसे ही हम सर्च करते हैं देखिए हमारे जहाँ हमको करना है C S C Fingeshwar citizen F L W S C W Gariaband, ये हमारे पास आ जाता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं तो हमको नॉट अवेलेबल. तो इस प्रकार हम अभी देख पा रहे हैं कि यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। Minimum age limit is 45 years for this centre. यहाँ जो जो सेंटर हमने चयन किया है उस सेंटर पर ये फैसिलिटी अभी अभी उपलब्ध नहीं है। हो सकता है एक आध दो दिन के बाद जो है यहाँ पर उपलब्ध करा दिया जाए। उसके बाद फिर हम जो है यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो कर सकते हैं। तो अभी हम देख रहे हैं कि हमारे स्टेट में अभी 18 वर्ष से ज़्यादा उम्र के लोगों के लिए वैक्सीनेशन पोर्टल में स्टार्ट नहीं किया गया है। हो सकता है कुछ देर बाद या एक आध दो दिन में जो है ये सुविधा उपलब्ध हो जाए। उसके बाद जो है आप इस प्रोसेस को करते हुए इस प्रकार अपने वैक्सीनेशन की डेट को शेड्यूल कर सकते हैं। इसी आशा के साथ कि आप जो है जल्द से जल्द वैक्सीनेटेड हो जाएं और आप सुरक्षित रहें, साथ ही साथ समाज को भी सुरक्षित रखें और जो Covid 19 का नियम है उसका आप पालन करें। आप सब स्वस्थ रहें, इन्हीं कामनाओं के साथ नमस्कार।